हो को अश्र का अश्रा एक जो दुद e जो का है अब रिटिंग शिस्टम पर लेक्षिर स्यूरीज में अभी हम बात करेंगे प्रयुर्टि wow की जिसका mode non-preemptive होगा और जिसमें arrival time को consider करेंगे तो इससे पहले हमें priority scheduling का non-preemptive version देगा जिसमें हम उसे without arrival time के साथ समझ चुके हैं और ये भी समझे है कि priority scheduling काम कैसे करती है तो यह एक बाद recap करके जल्दी समझ लिते हैं कि हाईयर नंबर हाईयर प्रायरेटी और यह खोथी है लोवर नंबर हाईयर प्रायरेटी मतलब सिधा सा बात है question में यह given रहेगा कि जो priority given है उसमें सबसे बला नंबर है उसकी priority अगर जो बला नंबर है उस consider में हमें वर्ण रिप्रायरीटी ले लेना है question में दिया हुपा रहता है यह दिया जा सकता है जो छोटा नंबर होगा ठाई उसकी priority को रिकार्टी को घंशिडर करना है या तो question में दोनों plus किसट लिए हो रहेगा या बादा नंबर च्वोटा नमर को च्वोटा नमबर को अब करो यह मैने प्रिविविए लेक्टर में समझाया था उसम इसे प्रिविए सब्सक्राइब देख सकते हैं एक इसको सौब करते है तो एक रड़ी की वहता रही है और एक रणिंग की यह तो सब जानते ही है तो गैंट चार्ट को ही रॉनिंग क्यू बोला जाता है तो पहले प्रोसिस कहां आता है रेडी क्यूंँ देखिए तो पहले अभी यह देखेंगे एट टाइम अराइबल टाइम को कंसिदर करते कि यह से जीरो पे पिवान अया तो अलगत है तब इसके कि अधिकर यहीं Πाइरेटी यह की चिट si sa nai को पोछ्ट धु खेम से पीटू आया तो अब यह बुद क Compl %. । तर सो यहीं झले नोग चलेगा Va पूरा आपना टाइम लेगा तिसको बस्टेम कितना है एलेवन तो फूरा आपना एलेवन तर चला लिक अब देखे जैसे पीवन 0 से 11 के बाइस में चला जो से इलेवन तक चला तो कौन कौन सा प्रोसेस अराइब हो गया एक यह देखे अदर जिरो से वन तक अगर मैं के स रहों ठेक है तो यह एक मिनूट समझने को सित में है लिए जिए जिटी जिटी जीटी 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 जीरों फिर दूर्ञ झेवन एडिटी नाइन अब चे कोई प्रोसेस नहीं है यदो पर कॉन सा फ्रोसेस सब्सक्राइब को जिसके lot ुमीप्राम मैं सुछे Bye- HOW ते एक है किसे सब्सक्राइब कर रहा हूं कि जिसकी डॉक्रहिए भी ज़क thì, है यहां पर और जिसका नंबर कम है उसकी प्रियर्टी हाई ना मैं इन प्रिव्यक्त में भी स्वर्ट करता इसली ले रिजा की आप देख जीक तो में भी को लिकिन यशा में अरल हैी व्रीक्ष यौत करता है नहीं फाइब नहीं हां वाइब पर कौन आया पी 2 आया है apto का प्रारिटी करना जीरो इसको मैं कूOW process गेन कीतना है Jyreo जीरो इसको में कुछ इस तरिकेश कीता हूँ 1 deine Drake 10 meu इसका कितना है teat आइल्य गहला भी कज़िए तरि प्रिफ्र राथ है जूँट आइन पस्तियती बता रही है है यहाँ तरह फिर फ्र फाइब उसका प्रेदी कितम नहीं है यह सब्सक्ता इस नहीं नहीं कोई प्र मोग्स नेव डिन से प्र कोई प्रोस स hammamon's इस प्रोसbnों कि प्रिद आप पर नोबर से नियुक्स दॉख से यह और अभी एकुशन टाइब सेमी ऌता है ठिका चलिए टेंट पर आया है पर कोई लिए नहीं है तो जीरो से एलेवन के बीच में लिकार्थेन तीन कोटर्श्यश में रेडिक्यू में आंच जुका है और मोज देखेंगे प्री नंबर नंबर सबसे कम नंबर किसका है प्रीटू तक चलेगा क्यों कि यह नॉन प्रियम्टिव का क्या है मतलब यह चला गया ब्रगाई पूरा अपना टाइम लेगा तो 28 प्लस 11 कितना देर चला यह 39 अब देखने 39 के बीच में लगवग सारा प्रोसेस आ चुगा है क्योंकि 12,39 से कम है और कोई arrival time अब इससे 12 या चोड़ा नहीं है तो अब यहां पर मेरा यह P2 गया तो अब मेरे पास है P4 10 उसका priority 1 है अब यह भी आ गया P3 3 के साथ 3 है और उसका priority 3 है और उसका बस टाइम यहां बस टाइम कंसिडर नहीं होगा यहां पर कंसिडर होगा priority देखिए P4, P5 और P3 में सबसे ज्यादा priority किसी है तो P4 की क्योंकि जितना कम नंबर रहेगा priority उतना जा रहा है P4 कितना बार चले execution time कितना है 10 है तो 39 प्लस 10 49 हो गया ठीक है चलिए यह भी खत्म हो गया अब P5 और P3 में priority सबसे ज्यादा किसका है P3 का यह कितना चलेगा 2 unit of time तो यह 51 हो गया चलिए लास्ट फिर P5 बचा कितना है 16 तो यह पूरा 16 चलेगा तो यह हो जाएगा 67 ठीक है आगे कुछ नहीं तो यह ज्यादा बरा बन गया फिलाल यह इतना है अब निकालते हैं फिलाते हैं तो assuming या तुरिंटर बचान टाइन से सब्क्रशन डर्था तो सब्क्रकमिका चांगिन तो मैनाइस सब्सक्राइग नेयुपि नही ज्यांते हैं तो इस दोने के डिफ्रेंस को ही तरन अराउं टाइम बोलते हैं तो मेरा कम्प्रिटीशन टाइम देखें 11-0 11 हो गया 39-5 कितना हो गया 39-5 34 51-12 39 49-2 47 67-9 58 ठीक है अब वेटिंग टाइम कैसे कल्कुलेट करते हैं जो तरन अराउं टाइम होता है ठीक है उसमें से जो उसका बज टाइम होता है यानि execution टाइम को subtract कर देते हैं तो अब मेरा वो निकल जाएगा 11-11 यह 0 हो गया 34-28 यह 6 हो गया 39-2 यह कितना हो गया 39-2 37 47-10 37 और 58-16 यह हो जाएगा 42 अब एक remaining time भी होता है चलिए उसको भी देखते हैं क्या आता है क्या होता है कि first time cpu मतलब process को CPU कब मिला और सका arrival time को subtract कर देंगे ना मतलब मिला 11 पे और उसका arrival time है 5 तो यह हो गया 6 फिर P4 है P4 को 39 पे मिला आके CPU और उसका arrival time 32 39-2 37 फिर P3 है P3 को कम मिला CPU 49 पे लेकिन उसका arrival time P3 कर देंगे तो यह भी 37 ठीक है फिर लास्ट लिए P5 P5 कम मिला 51 पे और उसका arrival time कब है 9 पे इसको सब्ट्रेट करेंगे तो 42 तो यह देख रहे हैं कि नौन प्रियम्टिम के case में जो वेटिंग time होता है और remaining time दोनों लगवा सेम ही आता है ठीक है और अगर गलती सिधर negative आने लगाना तो समझेजिए कि कुछ आप calculation में गलवड़ी और दूस निकालते हैं अगर इसको calculate करेंगे तो टोल टनर्वाउं टाइम निकल जाएगा इसको calculate करेंगे तो टोल बेटिंग मिल जाएगा और इस total turnaround time को number of process से divide कर देंगे तो कितना number of process पांच और इसको भी अगर number of process से divide कर दें total waiting time को तो यह total turnaround time को divide करेंगे तो हमको मिल जाएगा average turnaround time और यहां मिल जाएगा average waiting time तो आधी के वीडियो हम देखेंगे priority scheduling का preemptive version with arrival time and without arrival time तो अभी priority scheduling and order lecture आएएगे इसमें हम questions को solve करेंगे में भी इसी problem को solve करने की questions करें यह हमारा इस question को देखेंगे तो आप यह gate आपका 2017 का question है ठीक है gate 2017 question अभी हमने इसे solve किया है चलिए ठीक है मिलते हैं फिर next lecture में तब तर के लिए अपना क्याल रखेंगे बाई